बिहार के पुरमुख्यमंत्रीवा राज़त सुप्रिमो लालू प्रसाद यादो तीन दिवसीय जारखंड के दोरे पर हैं लालू यादो पलामू पहुँचे हैं जहां वो आठ जुन यानि की कल पलामू के कोट में आदर्स अचार संहिता के मामले में पेस होंगे जैसे हैं लालू प्रसाद यादो जारखंड के दोरे पर पहुँचे पलामू पहुचे कारकरताओं की भीर उमर रही है फिलहाल लालू यादो पलामू के सरकिट हाउस में रह रहे हैं लेकिन जो बड़ी खबर निकल कर सामने आई है वो हैरान कर देने वाली है जिस कमरे में लालू प्रसाद यादो रह रहे हैं उसमें आचानक आग लग गई है ये बड़ी खबर हम आपको दे रहे हैं लालू यादो जिस कमरे में रहे हैं उसमें आग लग गई है और तुरंत ही मौके पर पहुचे दमकल कर्मियों ने आग पर काबू पा लिया हलांकि ये सवाल ख औरे में लालू यादो कई बड़े जो फैसलें वो भी ले सकते हैं जारखन राजद के नेताओं के साथ और साथी साथ बैठ के तो चल ही रही है लागातार पार्टी के नेता पहुची रहे हैं लेकिन इन सब के बीच जो बड़ी खबर निकल कर आई लालू यादो जिस कमर कितितन में कुछ में दिखा रहे हैं और इस तस्विर को देखा आप समझ सकते हैं किस तरीके से telef lesson होगी इस तौट सरक्फीट से आग लगी है तसवीरों को देखर आप समझी गए होगे यह चो पंखे लगाए गए हूं उसमें आग लगी है तो कहीं न कहीं एक बड़ा हादसा हो सकता था लालू यादो जिस जगह बेटे थे वहां फिलाल लालू यादो अखबार पर रहे थे इस दोरान ये घटना होई है हलांकि किसी भी तरह का नुकसान नहीं हुआ है सिर्फ पंखे म पूरा मामला है सबसे बड़ी खबर इस वक्त के आपको दे रहे लालू यादो आठ जून को कोट में हाजिर होंगे वो सरकीट हाउस में लगातार और जेडी के निताओं के साथ मुलाकात कर रहे हैं बातचीत कर रहे हैं लेकिन इन सब के बीच बहां जो पंखे लगाए ग अकबार पर रहे थे तीन दिवसीये जारखन के दोरे पर आर जेडी सुप्रीमो फिलाल पलामू में हो और ये बड़ी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं ये तस्वीर आपके सामने एस्क्लूसिब है ये उस वक्त की तस्वीर है जब लालू यादो पलामू के दोरे पर बने रहें धन्य बाद